हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Samrat Education में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों को bsc Agriculture 6th Semester के एक विषय disease of field and horticulture crops and their management second AG 605 का आप लोगों को एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक बताने वाला हूँ, loose smut disease of wheat. बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए, ठीक है। आप लोग को मैं कुछ डिजीज बता देता हूँ जिसको आप लोग पढ़ लीजिएगा, और मैं भी अभी तो बहुत सारा वीडियो बनाना है, लेकिन मैं अभी बता देता हूँ। अभी आप लोग रस्ट पूरा पढ़ लीजिएगा, तीनों black rust, stem rust, brown rust, ठीक है। और stem rot of sugar cane जो कि मैंने पढ़ा दिया है, late and early blight of potato, smut और wilt of pigeon pea and gram, ये फर्स्ट में। और सेकेंड में आप लोगों को पढ़ना है chilli, rose dieback, anthracnose of mango और सिट्रस, ठीक है। इतना पढ़ना है और मैं बहुत सारा वीडियो भी बता बनाऊंगा भी, इन सभी का हो सकता है बन जाए, लेकिन आप लोग अपने से भी कोशिश कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं आप loose smut disease of wheat. तो यह रोग संसार के समस्त गेहूं उत्पादक क्षेत्रों में पाया जाता है। भारत में दक्षिण की अपेक्षा रोग का प्रकोप उत्तर भारत और पहाड़ी क्षेत्रों में अधिक पाया जाता है, ठीक है। तो यह जो लूज स्मट रोग गेहूं का, यह भारत के उन सभी क्षेत्रों में पाया जाता है जहां पर गेहूं की खेती की जाती है, ठीक है। गेहूं की खेती जहां पर की जाती है उन सभी क्षेत्रों पर यह रोग जो है पाया जाता है। इनका प्रकोप दक्षिण की अपेक्षा पहाड़ी क्षेत्रों में अधिक पाया जाता है, जहां मौसम अपेक्षाकृत अधिक नम होता है, ठीक है। जहां पर नम मौसम होता है वहां पर यह रोग अधिक फैलता है। इस रोग के कारण 5% हानि आंकी गई, ठीक है। इस रोग के कारण प्रतिवर्ष 5% हानि आंकी गई है, ठीक है। कई जगहों पर 20 से 30% हानि भी देखी गई है, ठीक है। लूथरा ने 1953 में इस रोग के द्वारा पंजाब में 5 करोड़ रुपए वार्षिक हानि को आकलित किया था, ठीक है। लूथरा एक विशेषज्ञ थे, PlantPathology के वैज्ञानिक थे। इन्होंने 1953 में पंजाब में 5 करोड़ रुपए वार्षिक हानि को आकलित किया था उस समय में, 1953 में भैया 5 करोड़, और आज के समय में तो मतलब समझ सकते हैं। तो लूथरा ने 1953 में इस रोग के द्वारा पंजाब में 5 करोड़ की वार्षिक हानि आकलित की थी। जोशी एवं उनके साथियों ने 1973 में इस रोग के द्वारा पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश एवं दिल्ली में 2% जबकि उत्तर प्रदेश में 5% हानि बताया था। वर्तमान में अधिक उपज देने वाली बौनी जातियों में यह रोग कम दिखाई पड़ता है, ठीक है। तो ये देखिए, थोड़ा सा आप लोग जो भी डिजीज पूछे ना उसके बारे में थोड़ा सा परिचय लिख दिया करिए ताकि अच्छा लगे देखने में, ठीक है भाई, मतलब पढ़ने में भी अच्छा लगे, देखने में। अब देखेंगे इसका सिम्टम, क्या लक्षण है भाई लूज स्मट डिजीज का। तो रोग का लक्षण जो है बालियां निकलने पर दिखाई देता है। यह जो लूज स्मट रोग है इसका जो लक्षण होता है यह बाली आने पर दिखाई देता है, और इसके पूर्व रोगी एवं स्वस्थ पौधे में कोई स्पष्ट अंतर दिखाई नहीं पड़ता। जब तक बाली नहीं निकलता है तब तक ये जो लूज स्मट डिजीज है अपना जो लक्षण वह नहीं दिखाता। बाली निकलने के बाद ही अपना लक्षण दिखाता है। बालियां निकलने पर संक्रमित पौधे में दानों के स्थान पर काले चूर्ण से युक्त बालियां बनती हैं, ठीक है। इसमें जिसकी जो बालियां निकलती हैं ना वो काले पाउडर के समान निकलती है, उसमें से काला पाउडर निकलता है, ठीक है। तो बालियां निकलने पर संक्रमित पौधे में दाने के स्थान पर काले चूर्ण से युक्त बालियां बनती हैं, जिनमें केवल पुष्प अक्ष फ्लोरल एक्सिस तथा सुख एवं ही अप्रभावित हो रहते हैं, ठीक है। तो देखिए समझते चलिए कि एक पॉइंट बहुत ही अच्छा है और बहुत ही अच्छा मैंने कंटेंट भी लिया है कि बालियां जो होती हैं निकलने पर संक्रमित पौधे में दानों के स्थान पर जो बालियां निकलती हैं उसमें जो दाने होते हैं ना उनके स्थान पर काले चूर्ण से युक्त बालियां निकलती हैं, जिसमें केवल पुष्प अक्ष और सुख ही अप्रभावित रहते हैं। आरंभ में यह काले चूर्ण युक्त बालियां सफ़ेद पतली झिल्ली द्वारा ढकी रहती हैं, ठीक है। प्रारंभ में जो बालियां होती हैं सफ़ेद पतली झिल्ली द्वारा ढकी रहती हैं, जो बालियां निकलते समय हवा के हल्के झोंकों से फट जाती हैं, जिससे काले चूर्ण जो कि वास्तव में रोगजनक कवक की बीजाणु समूह अर्थात सोरस होते हैं, ठीक है। यह जो काला पाउडर होता है, देखिए उसमें काले जो बालियाँ होती हैं उसमें जो दाने होते हैं उसी में काले पाउडर की तरह रहते हैं, लेकिन जब हवा चलता है तो फट जाते हैं। फटने के बाद क्या होता है कि काले चूर्ण के समान निकलने लगते हैं, जो कि वास्तव में रोगजनक कवक के बीजाणु समूह होते हैं, ठीक है। रोगजनक कवक का जो बीजाणु समूह सोरस है वह होता है और खेत में बिखर जाता है। बीजाणुओं के अलग अलग हो जाने के पश्चात केवल नग्न पुष्प अक्ष ही दिखाई देता है, ठीक है। जब इसके बीजाणु जो हैं वो अलग अलग हो जाते हैं तो केवल नग्न पुष्प अक्ष ही दिखाई देता है। कभी कभी बालियां आंशिक रूप से प्रभावित होती हैं। ऐसी स्थिति में आधे भाग में दानों के स्थान पर काला चूर्ण बनता है और आधा शेष भाग हरा रहता है, लेकिन इनमें दानों का विकास नहीं होता है, ठीक है भाई। तो यह इसका सिम्टम था, बहुत ही इंपॉर्टेंट जो कि मैंने बता दिया। सिम्टम क्या है थोड़ा सुनिएगा, सिम्टम फिर से बता देता हूँ, इंपॉर्टेंट है भाई। रोग का लक्षण जो होता है यह जब भी दिखेगा बाली निकलने पर ही दिखेगा, जब तक बाली नहीं निकलेगी ये रोग का लक्षण दिखाई नहीं देगा, ठीक है। बाली निकलने पर जो संक्रमित पौधे हैं उनके दानों के स्थान पर काले चूर्ण से युक्त बालियां बनती हैं, ठीक है, जिनमें केवल फ्लोरल एक्सिस और एवन ही अप्रभावित रहता है। आरंभ में यह क्या होता है, काले चूड़युक्त बालियां सफ़ेद पतली झिल्ली द्वारा ढकी जाती हैं, जो कि बालियां निकलते समय हवा के हल्के झोंके से फट जाती हैं। फटने के बाद उसमें से काले चूर्ण के समान व रोगजनक कवक के बीजाणु निकलते हैं, जो कि खेत में बिखर जाते हैं। बीजाणु के अलग अलग हो जाने के कारण जो पुष्पक्ष होता है वह नग्न दिखाई देने लगता है। कभी कभी बालियां आंशिक रूप से प्रभावित होती है, तो ऐसी स्थिति में जो बाली का आधा भाग है वह हरा रहेगा और आधा भाग जो है काला चूर्ण बनना आता है, लेकिन जो शेष आधा भाग हरा रहता है उनमें दाना नहीं बनता, ठीक है। तो यह इसका सिम्टम था। आगे देखेंगे इसका कैजुअल एजेंट भाई, मतलब ईटियोलॉजी बोल सकते हैं। थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग जानेंगे ईटियोलॉजी के बारे में, मैंने यहाँ पे लिखा नहीं, लेकिन थोड़ा सा मैं आप लोगों को बताऊंगा, क्योंकि कभी कभी पूछता है कि ईटियोलॉजी के बारे में बताइए तो हो सकता है। तो कैजुअल एजेंट इसका है अस्टिलेगो सेजेटम ट्रिटिसाई, ठीक है, अस्टिलेगो सेजेटम ट्रिटिसाई, ठीक है। अस्टिलागो न्यूडा पुराना था, अब नया भाई हो गया है, अपडेटेड अस्टिलागो सेजेटम ट्रिटिसाई, ठीक है। इसके सब डिवीजन की बात करें तो बिसिडियो माइकोटिना का है, ठीक है। इसके बाद इसका जो क्लास वह टीलियोमाइसिट का है और इसकी फैमिली है अस्टिलिजेनेसी और वंश इसका जीनस जो है अस्टिलागो है, इसकी जातु जो है सेजेटम है और वैरायटी इसकी ट्रिटिसाई, ठीक है। तो याद रखिएगा, थोड़ा सा जानकारी अभी आगे इसके बारे में थोड़ा बहुत जान लेते हैं कि यह क्या होता है। तो इसका जो कवक होता है वह कवक का कवक जाल पटयुक्त एवं द्विकेंद्रकी होता है, जो प्रारंभ में काचाभ परंतु परपोषी ऊतकों में वृद्धि करते हुए परिपक्वता के निकट पहुंचने पर भूरे रंग का हो जाता है। बालियों में कवक जाल की जो द्विकेंद्रकी कोशिकाएं, छोड़िए जाने दीजिए इसको, मत देखिए भाई, अभी आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे तो दिक्कत हो जाएगा। तो बस कैजुअल एजेंट क्या है नाम जानते रहिएगा, बस ये जानिएगा कि यह एक कवक है भाई, ठीक है। अब इसका डिजीज साइकिल देखते हैं, रोग चक्र। तो यह एक अंतः बीजोड़ रोग है। क्या है भैया? अंतः बीजोड़ रोग है। रोगजनक का कवक जाल बीज के भ्रूण में प्रसुप्त अवस्था में पड़ा रहता है, ठीक है। जब इन दोनों को बोया जाता है तो सुसुप्त कवक जाल सक्रिय होकर परपोषी पौधे के अंदर शीर्ष के साथ साथ वृद्धि करता है, ठीक है भैया। समझिए क्या बोल रहा है कि यह जो रोग होता है एक अंतः बीजोड़ रोग है, बीज द्वारा होने वाला रोग है। रोगजनक का कवक जाल बीज के भ्रूण में प्रसुप्तावस्था में रहता है। जो रोग का कवक जाल है और बीज का जो भ्रूण होता है उसमें प्रसुप्तावस्था में रहता है। जब इन दोनों को बोया जाता है, जब बीज को बोया जाता है तो सुसुप्त कवक जाल सक्रिय होकर परपोषी पौधे के अंदर शीर्ष के साथ साथ वृद्धि करता है, ठीक है। बालियां निकलने के समय रोगजनक अधिक क्रियाशील होकर पुष्प भागों को कवक जाल से भर देता है, ठीक है। बालियां निकलते समय जो रोगजनक है वह अधिक क्रियाशील होकर जो पुष्प के भाग हैं उनके कवक जाल, उनको कवक जाल से भर देता है और द्विकेंद्र की मोटी मिट्टी वाले कंद बीजाणु बनाता है, जो कि बाली में दानों के स्थान पर भरे होते हैं। वायु द्वारा इसका स्वस्थ पौधे पर प्रसार होता है, जहाँ से संक्रमण करके भ्रूण के अंदर पहुंच जाते हैं, ठीक है। तो यह इसका डिजिट साइकिल था भैया। डिजिट साइकिल मैंने बताया, समझ में आया ना डिजिट साइकिल भाई। तो डिजिट साइकिल मैं फिर से बता देता हूँ एक बार। ये देखिए, यह जो रोग है बीज द्वारा होने वाला रोग है, अंतर्बीजोड़ रोग है। रोग का जो कवक जाल है वह बीज में भ्रूण, बीज के जो भ्रूण है उसमें प्रसुप्तावस्था में पड़ा रहता है। जब बीज को खेत में बोया जाता है तो यह सक्रिय होकर परपोषी पौधे के अंदर शीर्ष के साथ वृद्धि करने लगता है और बालियां निकलने के समय यह जो रोगजनक होता है वह अधिक क्रियाशील होकर पुष्प भागों को कवक जाल से भर देता है और द्विकेंद्रिक मोटी भित्ति वाले कंद बीजाणु को बनाता है, जो बाली में दानों के स्थान पर भरे होते हैं।
वायु द्वारा इसका स्वस्थ पौधे पर प्रसार होता है, जहाँ से संक्रमण करके भ्रूण के अंदर पहुँच जाता है, ठीक है। आगे देखेंगे favourable condition, sorry favourable environment, अनुकूल वातावरण, इसके लिए क्या इतना टेम्परेचर की आवश्यकता होती है, ये बात है। तो पुष्पन के समय अधिक आर्द्रता तथा कम तापमान में यह रोग अधिक फैलता है। रोग का सर्वाधिक प्रसार तेईस डिग्री सेल्सियस तापमान पर होता है। इसमें कम तापमान होने पर रोग घट जाता है, ठीक है। तापमान कम होता है तो रोग घट जाता है, ठीक है। आगे देखेंगे डिजीज मैनेजमेंट। तो मैं आप लोगों को पहले कुछ पॉइंट बता दूंगा जिसको आप लोग सभी में यूज करेंगे। और सबसे पहली बात भाई, यह जो रोग है यह बीज जनित है, तो बीज को उपचारित जरूर करेंगे और सभी में उपचारित करिएगा। ऐसा नहीं कि सवाल वाला तो उसमें नहीं करेंगे, उसमें भी करेंगे भाई, भले से कोई मतलब नहीं हो लेकिन कर देना है, ठीक है। तो मैं पहले कुछ पॉइंट बता देता हूँ आप लोगों को, उसके बाद मैं इसमें जो लिखा हूँ वह बताऊँगा, ठीक है। तो disease free and certified seed, रोग मुक्त और प्रमाणित बीजों को बोना चाहिए, रोगिंग करना चाहिए, ठीक है। रोगिंग मतलब समझ रहे हैं, यदि कोई प्रभावित पौधा दिखे तो उसको उखाड़ कर फेंक देना चाहिए। निराई गुड़ाई के बाद सभी पौध अवशेषों को नष्ट कर देना चाहिए, ठीक है। संतुलित मात्रा में उर्वरकों का प्रयोग करना चाहिए। बीज को उपचारित करके बोना चाहिए। खरपतवारों को उन्मूलन करना चाहिए, जो होस्ट प्लांट है, वीड होस्ट हैं, ठीक है, जो जिस खरपतवार पर यह जाके रह सकता है उसको उखाड़ के फेंक देना चाहिए। स्प्रे करने के लिए मैनकोजेब ले सकते हैं, कार्बेंडाजिम या मेटाक्सिल ले सकते हैं, ठीक है। इन सभी को जो कार्बेंडाजिम और मेटाक्सिल है इसको जीरो दशमलव एक परसेंट प्रति किलोग्राम बीज की दर से क्या करेंगे, सॉरी प्रति ग्राम, सॉरी यार मैं क्या बोल रहा हूँ, कार्बेंडाजिम और मेटाक्सिल जो है इसको जीरो दशमलव एक प्रतिशत घोल को पानी में छिड़काव करके उसके ऊपर छिड़काव करेंगे, मतलब फसल के ऊपर प्रभावित पौधे पर। और गर्मी में गहरी जुताई करेंगे, क्रॉप रोटेशन तीन से चार साल का अपनाएंगे, ठीक है। बस इतना याद रखिएगा, ये जो मैंने अभी अभी से बताया ना, इसी को आप लोग सभी में यूज करेंगे, सब में यूज करेंगे भाई, ठीक है। अब चलिए देख लेते हैं। तो रोग मुक्त एवं प्रमाणित बीज को बोना चाहिए। लक्षण दिखाई देने पर तुरंत संक्रमित बालियों को सावधानी पूर्वक निकाल कर नष्ट करना चाहिए। बीजों को सर्वांगी कीटनाशी कार्बेंडाजिम या बेनलेट या कार्बोक्सिन दो दशमलव पाँच ग्राम प्रति किलोग्राम बीज की दर से उपचारित करके बोना चाहिए। तप्त जल उपचार के लिए बीज को दो सौ साठ से तीस डिग्री, छब्बीस से तीस डिग्री, देखिए यहाँ पे दो सौ साठ हो गया ना, या डिग्री लगाते वक्त वो हो जाता है, ठीक है। तो तप्त जल उपचार के लिए छब्बीस से तीस डिग्री ताप वाले जल में डुबोते हैं, फिर बीज को बोने के पहले सुखा लेते हैं, ठीक है। एक अन्य विधि के अनुसार बीजों को केवल एक सौ पाँच डिग्री, एक सौ दस डिग्री तथा एक सौ पंद्रह डिग्री फारेनहाइट ताप वाले जल में क्रमशः आठ, छः या चार घंटे के लिए भिगोने से भी रोगजनक पूर्ण रूप से नष्ट हो जाते हैं। तप्त जल उपचार अधिक जटिल होने के कारण भारतीय किसानों के लिए प्रोफेसर जयचंद लूथरा ने उन्नीस सौ तिरपन में सौर ऊर्जोपचार विकसित किया। इस विधि में गर्मी के दिनों में बीजों को सुबह चार घंटे के लिए पानी में भिगोकर दोपहर से चार बजे, बारह बजे से साढ़े चार बजे तक कड़ी धूप में सुखा लेते हैं। सुखाने के लिए पक्की फर्श का जस्तेदार लोहे की चादर का प्रयोग करना चाहिए, ठीक है।
रोग नियंत्रण की सबसे प्रभावशाली विधि भाई रोग प्रतिरोधी जातियों की बुआई करना। अतः पी बी पंद्रह डब्ल्यू जी तीन सौ सात, कुंदन मालवी दो सौ तेरह एवं मालवी दो सौ छः का चुनाव करना चाहिए। ये सब गेहूँ की वैरायटियाँ हैं जो कि लूज स्मट के प्रति प्रतिरोधी हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा मैनेजमेंट जो है आपका सब क्लियर हो जाना चाहिए यहीं से। आप लोग क्या लिखेंगे, सबसे पहले लिखेंगे कि रोग मुक्त एवं प्रमाणित बीज को बोना चाहिए। लक्षण दिखाई देने पर तुरंत संक्रमित बालियों को सावधानी पूर्वक निकाल कर नष्ट कर देना चाहिए, ठीक है। निराई गुड़ाई के बाद सभी पौधा अवशेषों को नष्ट कर देना चाहिए और जिस जिस भी खेत में बुआई कर रहे हैं वहाँ पे खरपतवारों को उखाड़ कर नष्ट कर देना चाहिए। संतुलित मात्रा में उर्वरकों का प्रयोग करना चाहिए, संतुलित मात्रा में जल का प्रयोग करना चाहिए, बीज को उपचारित करके बोना चाहिए, रोग प्रतिरोधी किस्मों का चयन करना चाहिए, वीड होस्ट को नष्ट कर देना चाहिए, गर्मी में गहरी जुताई करनी चाहिए, चार तीन से चार साल का रोटेशन अपनाना चाहिए, ठीक है। स्प्रे करने के लिए मैंने कुछ आप लोगों को कवकनाशी बताया, जैसे मैनकोजेब, कार्बेंडाजिम, मेटाक्सिल, इनमें से किसी एक का आप लोग छिड़काव कर सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा और समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।